हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। यूपी टीजीटी के हिंदी का सिलेबस आज हम लोग डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में आपको हर टॉपिक के बारे में जानकारी दे दी जाएगी। पेन पेपर पे आप नोट कर लीजिए, एग्जाम में इसी टॉपिक से क्वेश्चन बनेंगे। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देनी है। अगर आपको हिंदी के यूपी टीजीटी हो या किसी भी स्टेट का टीजीटी लेवल का पेपर आपको चाहिए D triple S B K B S में, तो उन सारे पेपर को अवेलेबल करा दिया जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लीजिए, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me @iMithunSingh। Paper free में नहीं मिलेगा, हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना होगा। चलिए सूचना समाप्त हो गई, सिलेबस पे आते हैं। देखिए सिलेबस में क्या-क्या पूछा जाएगा। हिंदी साहित्य का इतिहास, आदिकाल, भक्तिकाल, और भक्ति काल में आपको क्या-क्या पूछा जाएगा। संत काव्य, सूफी काव्य, राम काव्य, कृष्ण काव्य, रीतिकाल, आधुनिक काल, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद तथा नई कविता, ये पूछा जाएगा आपका हिंदी साहित्य के इतिहास में। हिंदी गद्य साहित्य का विकास में आपको निबंध, नाटक, उपन्यास, कहानी, हिंदी गद्य की लघु विधाएं जैसे कि जीवनी, आत्मकथा, संस्मरण, रेखा चित्र, यात्रा साहित्य या गद्य काव्य व्यंग से क्वेश्चन पूछा जाएगा। आगे बढ़ते हैं, रचनाकार और उनकी रचनाएं पढ़ लीजिए, एग्जाम में पूछा जाएगा। काव्य के भेद रस में अवयव के अवयव भेद, छंद, अलंकार, शब्दालंकार, अर्थालंकार, काव्य गुण, काव्य दोष से प्रश्न पूछा जाएगा। हिंदी की बोलियां, बी भाषाएं, हिंदी की शब्द संपदा, हिंदी की ध्वनियाँ, देवनागरी लिपि का नामांकन, साथ में विकास विशेषताएं, त्रुटियां, सुधार के जो प्रयत्न हैं उस पर प्रश्न आएंगे। आगे देख लीजिए, व्याकरण, लिंग, वचन, कारक, संधि, समास, वर्तनी, वाक्य, शुद्धिकरण, शब्द रूप, साथ में पर्यायवाची, विलोम, श्रुति, संभिन्नार्थक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, मुहावरा के साथ साथ लोकोक्ति भी पूछी जाएगी। संस्कृत साहित्य भी आता है इसमें, तो देख लीजिए संस्कृत के प्रमुख रचनाकार और उनकी रचनाएं कालिदास, भवभूति, भारवि, माध, दंडी और श्रीहर्ष। संधि स्वर में आपको स्वर एवं व्यंजन संधि, समास, शब्द रूप, धातु रूप, कारक का प्रश्न पूछा जाएगा, अनुवाद भी पूछा जाएगा। तो ये था सिलेबस हिंदी का। अगर आप किसी और सब्जेक्ट से एग्ज़ाम देने वाले हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching this video. Have a good day.